अच्छा, आज ना मैं एक पोस्ट पढ़ रही थी जिसमें हेल्दी रिलेशनशिप के बारे में बताया हुआ था। तो मैंने सोचा हम हमेशा हेल्दी फूड के बारे में बात करते हैं, तो आज क्यों ना हम हेल्दी रिलेशनशिप के बारे में बात करें। उसके लिए मैंने उस्मान को कहा कि आप भी आज मेरे साथ मिल के वॉइस ओवर करें, तो आज उस्मान भी मेरे साथ वॉइस ओवर करेंगे। Assalam-o-Alaikum जी, क्या हाल चाल है आप लोगों के? मैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और इंशाल्लाह आप लोग भी अपने घरों में खुश होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Welcome back to my channel vlog with Nadia पे। जल्दी से अपना vlog स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज मैंने क्या क्या किया था। अच्छा, यहाँ पे ना सबसे पहले मैंने उस्मान का ब्रेकफास्ट बना लिया है, जिसमें ना मैंने उस्मान के लिए दो ब्रेड के स्लाइस गर्म किए हैं, अपने लिए भी चाय बना ली है। अच्छा, चाय पीने के बाद ना मैंने कल के चिया सीड दूध में भिगो के रखे हुए थे। मैंने ना नाश्ते में सिर्फ चाय पी थी क्योंकि चिया सीड ना कल के भिगो के रखे हुए थे और मैंने ये खाने थे, तो चाय लाजमी मैंने पीनी होती है। तो मुझे ये था कि ये ना हो कि मेरी सर दर्द स्टार्ट हो जाए, उससे पहले मैं चाय पी लूँ, उसके बाद ना मैं ये वाला healthy breakfast बना के तो खाऊंगी। अच्छा, यहाँ पे ना मैंने एक एप्पल ले लिया है, उसके छिलके उतार लिए हैं और उसको ना छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। साथ मैंने ना सात बादाम ले लिए हैं, हनी ले लिया है और अब जो चिया सीड मैंने भिगो के रखे थे ना वो मैं एक बाउल में ऐड कर दूँगी और जो सारी चीज़ें मैंने काटी हैं वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अच्छा, सबसे पहले ना मैंने एप्पल के साथ ट्राई किया है चिया सीड को। मेरे पास सिर्फ घर में एप्पल पड़े हुए थे, अगर कोई और फ्रूट होता तो वो भी मैं ऐड कर लेती। मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये ना ब्रेकफास्ट। तो दो तीन दिन मैं ट्राई करके देखूँगी, अगर मुझे सूट किया तो फिर मैं आ, वीक में दो से तीन दिन तो लाजमी ये खाया करूँगी। अच्छा, मैंने जो पोस्ट पढ़ी थी ना उसमें उन्होंने सात रूल्स बताए हुए थे कि एक कपल को ना ये सात बातें फॉलो करनी चाहिए एक हेल्दी रिलेशनशिप के लिए। तो मुझे ये लगता है कि अगर हम ये सात बातें अप्लाई करते हैं अपने ऊपर तो अच्छी बात है, अगर नहीं करते तो भी बहुत अच्छी बात है। और उन्होंने जो जो सात बातें बताई थी वो ये था कि एक शादीशुदा जोड़े को खाना इकट्ठे पकाना चाहिए, ड्रेसिंग मैचिंग करनी चाहिए, मूवी इकट्ठे देखने जाना चाहिए, लेट नाइट डिनर करने जाना चाहिए, इस तरह की सारी बातें। लेकिन मुझे ये लगता है हमारी फैमिलीज़ में ना इस तरह होता नहीं है। तो मैं ज़रा उस्मान से पूछती हूँ कि आपकी नज़र में हेल्दी रिलेशनशिप क्या है? आप बताएं ज़रा कि आपकी नज़र में क्या है हेल्दी रिलेशनशिप?
Assalam-o-Alaikum. देखो नादिया, आप जो बात कर रही है ना, हमारी फैमिलीज में ये चीज़ें नहीं होती। अगर हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये सारी चीज़ें once in a blue moon होती हैं। ज़िंदगी को ना मेरे ख्याल में आसान बनाना चाहिए। अगर हम अपने माँ बाप को देखें, मैंने मुझे नहीं याद पड़ता कि मेरी माँ ने कभी आ, ये शिकायत की हो कि हम इकट्ठे बैठ के चाय नहीं पीते। मतलब मुख्तलिफ़ चीज़ें मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। तो आप बता दो कि क्या आपके घर में ये चीज़ें थीं ऐसी? देखो यार, ये ना सारी किताबी बातें हैं, हकीकत से इनका कोई लिंक नहीं है। अगर हम अफसानवी दुनिया में रहेंगे ना तो अपनी ज़िंदगी मुश्किल करेंगे।
खुश रहना बहुत प्रीशियस है। आपके पास आपकी जेब में पैसे हैं या नहीं हैं, लेकिन अगर आप आप अंदर से खुश नहीं है ना तो सारा कुछ सारा कुछ बेकार है। ज़िंदगी को आसान बनाना चाहिए, एक दूसरे को समझना चाहिए, एक दूसरे की खुशियों का ख्याल रखना चाहिए, अपने घर को हमेशा प्रायोरिटी पर रखना चाहिए। मेरी नज़र में सिर्फ ये ये सिर्फ अगर एक इस गोल्डन रूल पे हम फॉलो कर लेना, मेरे ख्याल में सबसे बेस्ट है। आपकी सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं, सिर्फ एक दूसरे का ख्याल रखें।
अ, बिल्कुल सही कह रहे हैं, हेल्दी रिलेशनशिप में सबसे ज़रूरी यही बात है। तो बस फिर <laughs> हमने उस्मान से उस्मान की राय ले ली है और मेरे ख़्याल में भी यही सारी चीज़ें बहुत अहम हैं कि एक दूसरे को समझना, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना, बाकी सारी चीज़ें बाद में आती हैं। देखिए, मैं अक्सर कह रही होती हूँ कि जब बीवी बीमार होती है और शौहर तब बीवी को संभाल लेना, मैं उसको हेल्दी रिलेशनशिप कहती हूँ। और जब शौहर के पास पैसा नहीं होता, बीवी तब साथ दे तो मैं उसको हेल्दी रिलेशनशिप कहती हूँ। ये साथ मूवी देखना, बाहर खाना खाने जाना, कपड़े मैचिंग पहनना, वॉक पे इकट्ठे निकल जाना, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन हम लोगों की जो रूटीन है ना, उसमें पॉसिबल नहीं है। अच्छा, कल की ना रेयान की माशाल्लाह से तबीयत शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हो गई है और उस्मान को बहुत तेज़ बुखार हो गया है। तो मैंने उस्मान के लिए ना एक कप चाय बनाई, जोशांदा लेकर आई हूँ, साथ मैंने ना चिकन टेंडर पॉप्स फ्राई कर लिए, क्योंकि बुखार में ना कुछ खाने को दिल ही नहीं करता। तो मैंने कहा चले आप ना चाय के साथ थोड़ा सा स्नैक ले लें ताकि फिर आप दवाई खाने वाले बने। अच्छा, अब यहाँ पे ना मैं किचन में आ गई थी, उस्मान कह रहे थे आज मैंने खाना नहीं खाना, मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा। तो मैंने फिर सोचा कि मैं ना खाली गोश्त नहीं बनाती, इसमें कोई सब्ज़ी डाल लेती हूँ। और मैंने कल कद्दू मंगवाए थे तो वही फिर मैंने इसमें डाल लिए। मैंने ना गोश्त में नमक, मिर्च, हल्दी, टमाटर, लहसुन, प्याज सारी चीज़ें डाल के उसको बहुत अच्छी तरह से गला लिया। अच्छा, जब मैंने प्रेशर खोला तो उसमें थोड़ा सा पानी था, तो मैंने कहा नादिया पहले मैं पानी ड्राई करूँ, इसको ऑयल डाल के भूनूँ, उससे बेहतर है मैं इसी पानी में ना कद्दू काट के ऐड कर देती हूँ, दोबारा से प्रेशर लगाती हूँ तो कद्दू भी गल जाएंगे और पानी भी ड्राई हो जाएगा। तो फिर मैं दोनों चीज़ों को इकट्ठे भून लूँगी, क्योंकि मेरे बच्चे ना सब्ज़ी बिल्कुल मैश हुई खाते हैं, अलग अलग तो उन्होंने खानी नहीं है। तो फिर मैंने दोबारा से प्रेशर लगा दिया था इसको ना। अच्छा, जब मैंने कद्दू काट के डाले तो मुझे पानी ना कम लग रहा था, तो मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया। पता नहीं मुझे क्यों वहम होता है, मैं पानी डाल देती हूँ, मुझे ये होता है कि सालन जल ना जाए, बाद में पानी तो ड्राई हो जाएगा। अच्छा, जितनी देर मैंने प्रेशर लगाना है, मैंने सोचा जल्दी जल्दी से ना मैं सब्ज़ धनिया बना लेती हूँ। आज मेरे पास ना फ्रेश ही पड़ा हुआ था, क्योंकि कल मैंने अभी सब्ज़ी मंगवाई थी और मुझे फ्रेश धनिया इतना ज़्यादा पसंद है ना, खाने में डला हुआ बहुत पसंद है। उस्मान ने खाना खाना नहीं था, तो मैंने आज खूब ढेर सारा ना सब्ज़ धनिया काट के ऐड कर लिया, क्योंकि उस्मान धनिया बिल्कुल भी खाने में पसंद नहीं करते। तो मेरे सालनों में ना आप लोगों को बहुत कम नज़र आएगा। जिस दिन उस्मान ने खाना नहीं खाना होता तो मैं उस दिन सब्ज़ धनिया काट के ऐड कर लेती हूँ। अच्छा, जब मैंने प्रेशर खोला तो अभी इतना ज़्यादा पानी था, तो कद्दू तो बहुत अच्छी तरह से गल गए थे। तो मैंने क्या किया, तेज़ आग कर दी, साथ साथ मैंने रोटियां बनाना शुरू कर दी। और सालन में ना मैंने थोड़ा सा ज़ीरा भी मसल के ऐड कर दिया है।
अच्छा, साथ साथ मिक्स करती जाऊँगी, कद्दू भी अच्छी तरह से मैश हो जाएंगे और फिर ये है कि मैं इसको बाद में बहुत अच्छी तरह से भून लूँगी। अच्छा, रोटियाँ ना मैं सादी नहीं बना रही, बच्चे कह रहे थे मामा हमने देसी घी वाली रोटी नहीं खानी, तो मैंने फिर उनको ना सिंपल वाला जो पराठा बनता है ना वो बना दिया था। सादी रोटी बना के एक साइड पे जो ऑयल लगता है ना आधा चम्मच वो लगाया और रोटियां बना के तो मैंने एक साइड पे रख ली हैं। बस यहाँ पे पानी सारा ड्राई हो गया था, कुकिंग ऑयल ऐड किया, सब्ज़ धनिया ऐड किया, अच्छी तरह से इसको भून लूँगी। और कद्दू इतनी अच्छी तरह से मैश हो गए थे और बच्चों ने माशाल्लाह माशाल्लाह इतने शौक़ से खाना खाया था, बहुत ज़्यादा उनको अच्छा लगा था। सब्ज़ी बस मैश हुई होनी चाहिए, फिर बच्चे बड़े शौक़ से खा लेते हैं। भिंडियाँ और करेले ये दो सब्जियाँ मैश नहीं हो सकती तो वो बच्चे मेरे बिल्कुल भी नहीं खाते, बाकी सारी सब्जियाँ खा लेते हैं। तो बस ये छोटी सी मेरी वीडियो थी, आप लोगों को अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ जी।